सोमवार को राष्ट्रीय लोकदल के वरिष्ठ नेता कुंवर नरेंद्र सिंह ने छाता विधानसभा क्षेत्र के छाता कस्बे में पहुंचकर पीडब्ल्यूडी ऑफिस में एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया, जिसमें राष्ट्रीय लोकदल के नेता कुंवर नरेंद्र सिंह द्वारा छाता विधानसभा क्षेत्र से जीतकर कैबिनेट में छठवीं बार मंत्री बनने एवं महत्वपूर्ण पद गन्ना विकास चीनी मिल मंत्री बनने पर अपनी ओर से एवं क्षेत्रीय जनता की ओर से चौधरी लक्ष्मी नारायण को जीत की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं भी दी। पत्रकारों से बातचीत के दौरान कुंवर नरेंद्र सिंह के द्वारा इस जीत को ऐतिहासिक जीत बताया और कहा कि छाता क्षेत्र में इकलौती छाता शुगर मिल के बंद होने से यहाँ का किसान बहुत बुरी तरीके से हालातों से जूझ रहा है। स्थानीय विधायक को भी पता है कि लगातार किसानों के द्वारा समय समय पर धरना प्रदर्शन एवं आंदोलन भी किए गए, परंतु अभी तक बंद पड़ी हुई शुगर मिल चालू नहीं हो सकी है। ये मिल आगरा मंडल में इकलौती पड़ी हुई छाता शुगर मिल को पुनः जल्दी चालू कराने के लिए माननीय को प्राथमिकताएं देनी चाहिए। जल्द से जल्द जिन भावनाओं को ध्यान में रखकर चीनी मिल को पुनः चालू कराना चाहिए, ये अति आवश्यक है। वार्ता के दौरान जनमानस की समस्याओं के बारे में भी नरेंद्र सिंह के द्वारा खुलकर बातचीत को देखिए हमारी खास खबर छाता से।
आप यहाँ पत्रकारों को आपने बुलाया है प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, क्या कुछ कहेंगे, क्या कुछ मुद्दे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के?
देखिए, सबसे पहले तो मैं इस क्षेत्र के जो विधायक चुने गए हैं माननीय चौधरी लक्ष्मी नारायण जी, उनको जनता की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं कि वो लगातार दूसरी बार, नहीं तो यहाँ एक पारी एक पारी होती है, लेकिन ये पहली बार हुआ ऐसा कि किशोर श्याम जी तो हुए थे लगातार दो बार, लेकिन उनके बाद ये और काफ़ी अंतराल के बाद ये दोबारा चुने गए, तो उन्हें उन्हें बधाई और शुभकामनाएं। और लेकिन शुभकामनाएं डबल हो गई हैं, इसलिए कि उनको वही विभाग मिला है जिसका कि यहाँ वर्षों से एक चाहता शुगर मिल का जो कार्यक्रम है वो बहुत दिनों से पेंडिंग है। और मैं इसे दुर्भाग्य कहूँ या सौभाग्य कहूँ कि इन्हीं के कार्यकाल में जब ये पहले बहुजन समाज पार्टी में थे, बहन मायावती जी की सरकार थी, तो उसमें भी ये मंत्री थे, शायद उद्यान या कृषि मंत्री थे, तो इन्हीं के कार्यकाल में ये बंद भी हुई थी, तो उनको उस बात का अपयश भी जाता है। लेकिन देर आए दुरुस्त आए, योगी जी को भी धन्यवाद कि उन्होंने इसी विभाग का इनको मंत्री चीनी मिल और गन्ने का बना दिया। तो चूँकि पश्चिम हमारा क्षेत्र जो है वो गन्ना उत्पादन का बहुत बड़ा क्षेत्र है और अभी भी शायद बारह हज़ार करोड़ रुपया करीब करीब किसानों का देनदारी है। मैं चूँकि कैराना चुनाव में उधर रहा था तो वहाँ करीब सत्रह अट्ठारह मील हैं, तो उनका बहुत भारी उत्पादन होता है जिसकी की बकायदारी पिछली बार सरकार ने की, लेकिन अभी भी बकायदारी है। तो अब हमारे यहाँ तो एक यही क्षेत्र है जहाँ पर कि शुगर मिल है, बाबू तेजपाल सिंह थे खटावटे के, उनके कार्यकाल में लगाई गई थी। यहाँ उद्योग तो कई हैं, लेकिन ताज ट्रिपोजियम की वजह से काफ़ी कुछ बंद भी पड़े हैं। इसलिए छाता शुगर मिल में कई हमारी यहाँ की नौजवानों को रोजगार भी मिलेगा उससे साथ साथ क्षेत्र का उत्पादन भी बढ़ेगा। और मैं, मुझे एक जानकारी मिली है कि धान वैसे तो तीन फसलें होती हैं तो किसान की आय तो बढ़ ही रही है, लेकिन हमारी ज़मीन की उर्वरक शक्ति कम हो रही है। उर्वरक शक्ति जब घट जाएगी बीस पच्चीस साल बाद तो फसल उपजाऊ नहीं रहेगी, ज़मीन हमारी उपजाऊ नहीं रहेगी। तो इसलिए गन्ना पैदा करने से ज़मीन की उर्वरक शक्ति भी बढ़ेगी, फर्टिलिटी बढ़ेगी, जिससे कि किसान की आय भी बढ़ेगी। और फिर हमारे मवेशियों को आजकल आप देख रहे हैं छुट्टा मवेशी दिन रात घूमता रहता है, भूखे मर रहे हैं मवेशी, गौशालाएं खोली गई हैं उनमें अनाज भी नहीं है, भूसा भी नहीं है खाने का। तो कुछ ऐसी परिस्थितियां हैं जिसकी वजह से कि हमारा आजकल जानवर जो है भूखा भटक रहा है, तो उसको गन्ने की हरा चारा भी मिलेगा। तो आम के आम और गुठली के दाम, और उसके जो बाय प्रोडक्ट हैं, शीरा है उसको पहले बहा दिया जाता था, और जो बाय प्रोडक्ट्स हैं उससे हमारी शराब में भी काम आएगा। और अब तो चूंकि एडवांसमेंट बहुत हो गया, ये मिल तो एक ज़माने में मैनुअल काम करता।